तो योध्या के भवे राम मंदिर में 22 जन्वरी को राम लला स्थापित होने वाले हैं लेकिन इस से पहले ही अयोध्या कितनी बदल गई है ये देखने के लिए स्वयम राम और सीता चल कर अयोध्या आए हैं हम बात कर रहे हैं रामायन सीरियल के राम और सीता की यानि अरुन गोविल जी और दीपिका जी से आज उनसे बात होगी और उनसे भी पूछेंगे कि कितनी बदली है अयोध्या और इस बदलती हुई अयोध्या को लेकर उनका क्या कहना है तो आईए चलते हैं तो भीया आए थे हम अयोध्या में राम लेला के दर्शन करने लेकिन यहां पर राम भगवान खुद हमें यहां पर मिल गए हैं इनसे बात करते हैं तो सर कैसा लग रहा है योध्या में आकराम बहुत अच्छा लग रहा है सर अयोध्या में राम लेला स्थापित हो रहे हैं पूरा विकास हो रहा है योध्या नगरी राम मैं हो गई है आप जब योध्या में निकले तो आपको कैसा फिए हो मैंने बताया नभी बहुत अच्छा लग रहा है आयद्या बहुत बदल गई है बहुत सुन्दर हो गई है अब इसमें ओरजा बहुत आ गई है तो बिलकुल बहुत मदा आ रहा है एक एक पल यहां जी जो हम लोग जी रहे हैं उसमें इतनी सुखा दनुभूती हो रही है बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है सराम को सर एक चीज में आप से ये जानना चाहरा हूँ कि आपने तो राम की किरदार को जिया है और अब जब राम लला स्वयम यहां पर विराजमान हो रहे है तो आपने क्या सूचा था कि कभी यह पल आएगा जीवन में की नहीं नहीं मंदिर को तो बनना ही था और मंदिर बनना था तो राम लला की प्रेंप रितिष्टा तो हो नहीं थी वो तो है ही तो इस بات का पूरा विश्वास था कि यह पल जरूर आएगा और इस पल के आने के बाद आप इस पूरे पल का श्रे किसको देना चाहें इसका श्रे बहुत सारे कोई भी काम होता है तो कलेक्टिबली होता है तो इस पल को लाने के लिए बहुत सारे लोगों ने अपना बलिदान दिये हैं बहुत लोगों ने बहुत काम किया है लेकिन करेच किया है उनमें इतनी उर्जा है वो अपनी उर्जा उन्होंने सब में इस तरह से बाटी है कि और इस उन्हें उनकी खूबियां है कुछ बड़ी उनमें मुझे जिस तरह का वो काम करते हैं मुझे लगता है उनमें एक इश्वरिय शक्ति भी है अब आप देखे कि प्रा एक विकक्ति को अगर क्राड़िट देना है तो श्री नहरेदर पादी है है मैं महें स्वरिय। अब कैसे देखते हैं इस किर्दार कौ अपने जीवन में मैं बस सीता मा का स्वरूप है वो एक परफेक्ट पत्नी है परफेक्ट बेटी है और मुझे लगता है कि अगर कोई इंडिपेंडेंडेंट, स्ट्रॉंग माइंडेड है, कोई हम स्ट्री जिनकी बात कर सकते हैं, तो मुझे सीता जी सबसे पहले मेरी जहन में आती है, उन्होंने सिंगल हैंड़ली अपने दोनों बच्चों को बड़ा किया है, उनको अच्छे संसकार दिये हैं, उनको जब लगा कि पती के साथ उनको खड़ा रहना है, 14 साल बनवास में जाना पड़ेगा, तो उन्होंने खुद अपना डिसीजिजन लिया और वो गई, तो मुझे मेरे हिसाब से बहुत स्ट्रॉंग विमेन हैं, बहुत खुशी हुई, क्योंकि राम के नाम हम बहुत सालों से लेते आये हैं, और जब गवर्मेंट और पब्लिक जब ये मानती हैं कि हम लोग, हमारी जो रामायन है, उसमें राम, सीता और लक्षमन, हुबहू, वैसे ही होंगे शायद जैसे वो कल्पना करते हैं, तो एक अप्रिसेशन का मोमेंट होता है, इसलिए मेरे लिए ये बहुत बड़ा अफसर है, मेरे लिए शायद ये पदमश्री से भी बड़ा मोमेंट रहेगा, कि मुझे गवर्मेंट ने इतने बड़े अफसर पर उन्होंने इन्वाइट किया, आखरी सवाल मेरा ये है, कि जो राम रमायन थी आपकी 1989-90s के दोरान जब आई, तब राम मंदिर आंदोलन एक पेस पकड़ रहा था, शुरू हुआ था, शुरू हुए थी, तो मैं ये पूछना चाहरा हूँ कि रामायन ये जो सीरियल था, आप लोग द्वारा जो बनाया गया, इसका क्या इंपेक्ट देखते हैं कि राम मंदिर आंदोलन में? मैं आपको बताती हूँ, रामायन शीरियल रिल्यज होने के बाद आंदोलन शुरू हुआ है, जो आप बता रहे हैं, it is not į। उरियल स्टारे एंड उसके बाद आंदोलन स्टारेए, अमारी शीरियल ने ये आंदोलन की शुरूरात नीव हम लोग ने डाली, दिस ए नीव हमने डाली है। कॉंग्रेस कहती है कि रमायन को अप्रूफ करने वाले हम लोग थे तो इस वज़ा से वो भी एक क्रेडिट लेना चाहते है रमायन सीरियल के राम और सीता जी यानि अरुन गोविल और दिपिका जी जिन्होंने हमें बताया कि अयोध्या में जो राम कर उनका क्या सूचना है जब उनके पास इन्विटेशन आया तो उन्हें कैसा लगा और साथ ही राम मंदिर आंदोलन में किस तरह रामायन सीरियल ने एक एहम रोल निभाया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए और जानकारी स इसे बरे ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब अनकट शुक्रिया